Hello everyone, welcome to my channel Asha kitchen India में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ roasted Masaledar Kaju की recipe, जो आप बहुत ही आसानी से अपने घर पर ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। Roasted Masaledar Kaju बनाने के लिए हम सबसे पहले गैस ऑन करेंगे और उसके ऊपर एक बर्तन रखेंगे और फिर इसे थोड़ा सा गर्म होने देंगे। अब इसमें एक चम्मच के आसपास देसी घी डाल देंगे। अगर आप चाहें तो आप बटर भी डाल सकते हैं। हम ज़्यादा घी इस्तेमाल नहीं करेंगे इसमें। घी हमारा मेल्ट हो चुका है तो ऐसे थोड़ा सा फैला देंगे इसे। और गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दीजिएगा। बिल्कुल भी गैस का फ्लेम तेज़ नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारे kaju जो हैं वो बहुत जल्दी जल सकते हैं। तो ये मैंने एक बड़ी वाली बाउल भरकर kaju की ली है। ये देखिए साबुत वाले बड़े वाले kaju हैं। रोस्टेड और मसालेदार kaju ऐसे ही अच्छे लगते हैं, बड़े बड़े और साबुत। अब इन्हें लगातार चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम जो है वो कम ही रखिएगा, स्लो ही रखिएगा बिल्कुल। और हमने इसका थोड़ा सा कलर चेंज करना है काजुओं का बिल्कुल। बहुत ही आसान है इन्हें रोस्ट करना, मसालेदार बनाना। घर पर ही बहुत ही आसानी से हम ये मसालेदार kaju बनाकर तैयार कर सकते हैं। यही हम जब मार्केट में लेने जाते हैं तो हमें कितने महंगे पड़ते हैं ना, कितने महंगे मिलते हैं। इससे अच्छा आप अपने घर पर ही इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं इस तरह से। जिन्होंने अभी तक मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सारी videos की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये देखिए इनका कलर चेंज हो चुका है। ये हल्के हल्के से पिंक या ब्राउन कह सकते हैं कि होना शुरू हो चुके हैं। अब हम इससे ज़्यादा इन्हें नहीं पकाएंगे, नहीं तो काफ़ी डार्क कलर हो जाएगा इनका। तो अब क्या करेंगे, गैस को जो है वो बंद कर देंगे। गैस का फ्लेम बंद कर दिया है हमने, लेकिन पैन हमारा अभी भी काफ़ी गर्म है तो इन्हें थोड़ी देर ऐसे ही चलाते रहेंगे। अगर हमने इन्हें छोड़ दिया ना तो ये जल सकते हैं नीचे से एक साइड से, इसलिए इन्हें थोड़ी देर चलाते रहेंगे। और फिर थोड़ी देर चलाने के बाद हल्का सा जब इन इसका पैन का टेम्परेचर थोड़ा ठीक हो जाएगा, थोड़ा कम हो जाएगा, तो फिर इसमें हम डालेंगे अपने मसाले।
तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ बिल्कुल थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक। शुरू में आप थोड़े कम ही रखिएगा मसाले, ताकि अगर बाद में आपको और डालने पड़े या आपको कम लगे तो आप और डाल सकें। अगर शुरू में ही ज़्यादा डाल देंगे तो फिर थोड़ा मुश्किल हो जाता है निकालना, फिर हमें kaju और डालने पड़ेंगे इसमें रोस्ट करके। ये मैंने थोड़ा सा इसमें चाट मसाला डाल दिया है। अगर शुरू में आप थोड़ा कम रखेंगे मसाला और बाद में आप कम लगे तो आप थोड़ा सा और ऐड भी कर सकते हैं टेस्ट करने के बाद। और थोड़ी सी मैंने इसमें डाल दी है काली मिर्च का पाउडर। तो यानी मैंने इसमें टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा नमक डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने इसमें चाट मसाला डाल दिया है और थोड़ी सी मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है, पिसी हुई काली मिर्च डाल दी है। अब इन्हें मिक्स कर देते हैं अच्छी तरह से। अभी हमारे kaju गरम हैं, मसाला जो है अच्छी तरह से इस पर कोट हो जाएगा, अच्छी तरह चिपक जाएगा और करारे भी हो जाएंगे। शुरू शुरू में गर्म होंगे ना तो इतने करारे नहीं लगेंगे, जैसे जैसे ये ठंडे होते जाएंगे करारे होते जाएंगे। बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होते हैं। जैसे कोई फेस्टिवल हो या घर पे किसी गेस्ट ने आना हो, या फिर अब तो मौसम चेंज हो रहा है, आ, सर्दियों का मौसम शुरू हो रहा है, तो आप अपने लिए भी घर पर ऐसे roasted kaju बनाकर रख सकते हैं, खा सकते हैं। बहुत ही Tasty लगते हैं खाने में। और एक बात का और ध्यान रखिएगा कि कभी भी गरम-गरम kaju को स्टोर मत कीजिएगा, फिर वो सिल जाएंगे, खाने में बिल्कुल भी करारे कुरकुरे नहीं लगेंगे और सिल सीले सीले से हो जाएंगे अगर आपने गरम-गरम ही बंद करके किसी बॉक्स में रख दिए तो। पहले इसे अच्छी तरह से ठंडे होने दीजिएगा, फिर उसके बाद इसे किसी बॉक्स में डालकर रखिएगा। अब मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है, टेम्परेचर भी इसका ठीक हो चुका है, तो इतना गर्म नहीं है। तो अब आप इसे चेक करके एक खाकर देख सकते हैं कि इसमें नमक मसाला जो है वो कैसा है। अगर आपको कम लगे आप थोड़ा सा इस वक्त और ऐड कर सकते हैं। तो ये लीजिए, ये हमारे roasted Masaledar kaju जो हैं वो बनकर तैयार हो चुके हैं। तो कई लोग इसमें कलर के लिए थोड़ा लाल मिर्च पाउडर भी डाल देते हैं, तो लेकिन मैं लाल मिर्च डालना पसंद नहीं करती हूँ, इसलिए मैंने वो स्किप कर दिया है, लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला है। ऐसे ही ये परफेक्ट है और हेल्दी है। तो ये देखिए, घी का इस्तेमाल भी मैंने बहुत कम किया है इसमें, तो बिल्कुल भी ऑयली नहीं लग रहे हैं बिल्कुल इस टाइम। ये देखिए बिल्कुल ड्राई है ये, बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। आप आज सुन सकते हैं ना कितने करारे हो चुके हैं ये।
तो चलिए, हमारे roasted Masaledar kaju बनकर हो गए हैं तैयार। तो आप भी इसी तरह से बनाइए और खाइए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा मेरे चैनल को। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।